हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस फाइनली आज मेरी एग्ज़ाम ख़त्म हुई। एंड गाइस इतने दिन तक मैं इसीलिए वीडियो नहीं बनाई क्योंकि मेरी एग्ज़ाम था, अगर मैं वीडियो वगैरह बनाऊँ तो पढ़ाई पर कंसंट्रेट नहीं कर पाऊँगी। सो गाइस आज मेरा एग्ज़ाम ख़त्म हुई तो आज की पूरे दिन रात एंड साथ ही कल का भी पूरा दिन हम लोगों के पास है क्योंकि हम लोगों का जो ट्रेन है वो कल रात के दस बजे है। तो जिस वजह से हमने थोड़ी सी you know घूमने के लिए सोचा।
गाइस
हम लोग एकदम फटाफट से रूम से निकली एंड वीडियो भी मैंने नहीं शूट कर पाई क्योंकि बहुत ज़्यादा जल्दी में थी। एंड गाइस रास्ते में हमने एक फ्रूट्स ट्राई किया, इसका नेम मुझे पता नहीं है, अगर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड गाइस इस फ्रूट्स का जो टेस्ट है वो इतना ज़्यादा खट्टा है ना, मैं क्या ही बोलूँ। एंड गाइस हम लोगों के साथ जा रही है मेरी फ्रेंड हबीबा एंड उसकी हस्बैंड। आप लोग सोच रहे होंगे कि हम कहाँ जा रही है, तो एक बार बोल देती हूँ, हम लोग Murshidabad के लालबाग पर जा रही हूँ। एंड देखिए देखते देखते बस हम लोग पहुँचने ही वाले हैं। एंड मेरी हस्बैंड देखिए टैक्सी पर भी वर्ल्ड कप देख रही है। किस किस को वर्ल्ड कप मतलब क्रिकेट बहुत ज़्यादा पसंद है, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। एंड गाइस देखिए बस हम पहुंचने ही वाले हैं। एंड हम पहुंचते ही आज hazardubari देखी क्योंकि मतलब फ्राइडे था कल एंड फ्राइडे को hazardubari बंद होता है, तो जिस वजह से हमने hazardubari देख ली अच्छी तरीके से, जो कि मैं इस ब्लॉग पर नहीं दिखाने वाली क्योंकि मैं hazardubari के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाई है जो मैं एक दो दिन में अपलोड करने वाली हूँ। Then guys यहाँ से हम लोग डायरेक्टली you know hotel के लिए निकली एंड हमने बहुत सारे होटल वगैरह देखा, बिल्कुल भी पसंद नहीं आया क्योंकि मुझे एक ऐसा होटल चाहिए जहाँ से मतलब Hazarduari की जो व्यू है वो हम लोग अच्छी तरीके से एंजॉय कर पाऊँ। सो हम लोगों को पसंद आया होटल सृजन क्योंकि होटल सृजन की जो बेलकनी है वहाँ से इतना अच्छी तरीके से you know view आती है hazardubari की, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, तो हमने यही फाइनल कर लिया।
गाइस
ये है होटल सृजन की रूम, एकदम बेसिक सा है, एक बेड है, टेबल है, चेयर है, अटैच बाथरूम है, साथ ही एक छोटा सा you know balcony है जहाँ से आप लोग you know Hazarduari की जो व्यू है वो एंजॉय कर पाओगे।
then हम
अच्छी तरीके से फ्रेश हो गई एंड फ्रेश होने के बाद थोड़ी सी भूख लग रही थी लेकिन बाहर जाने का बिल्कुल भी मन नहीं किया, तो हम लोग रूम पर ही फ्रूट्स खाने के लिए सोचा, तो हम लोगों ने बहुत सारे फ्रूट्स वगैरह खाई। एंड देखिए मेरी हस्बैंड एंड हारून भाई, I mean Habiba के हस्बैंड क्रिकेट देख रही है, मतलब क्रिकेट की बिग फ़ैन है ये लोग। हम लोग फ्रूट्स खाने के बाद लिटरली वन आवर के लिए सो गई थी क्योंकि आज हमने बहुत सारे जर्नी वगैरह किया एंड then Hazarduari भी देखा, तो थोड़ी सी उन्हें टायर्ड फील हुआ था, तो जिस वजह से हमने सो गई थी।
then हम
एंड सो के उठने के बाद अच्छी तरीके से फ्रेश हो गई क्योंकि अब हम जा रही हूँ मार्केट पर क्योंकि खाना खानी है, डिनर करनी है, रात हो गई है। सो गाइस हम गई खाना खाने एंड यहाँ पर हम मतलब एक होटल पर गई, होटल hazardubari. एक्चुअली इस होटल के बारे में हमने बहुत कुछ सुना, मतलब यहाँ की जो लोकल लोग हैं उन लोगों से हमने बहुत कुछ सुना, तो हमने सोचा क्यों ना एक बार जाती हूँ देखती हूँ क्या है क्या कुछ है। तो फाइनली हम लोग होटल hazardubari पर गए एंड सच में होटल hazardubari बहुत बहुत ही ज़्यादा सुंदर था, एकदम नवाबी टाइप का था। अगर आपको you know खुद को कभी नवाब फील करवानी हो, नवाबी फील करवानी हो तो आप इस होटल पर ज़रूर जा सकते हो। एक्चुअली hazardubari जो है वो नवाब का था एंड वो ही जो कंसेप्ट है वो यहाँ पर अप्लाई की है। यहाँ के जो कुछ भी मतलब चीज़ें वगैरह है सब कुछ मतलब नवाबी टाइप का है। तो हम यहाँ आ गई, तो अब हम खाएंगे खाना।
एंड गाइस यहाँ पर हम लोगों को you know welcome पर पुचका दे दिया। एंड मेरे लिए ये एक यूनिक सा था क्योंकि मैं जितने भी रेस्टोरेंट या होटल पर गई आज तक मैंने welcome पर पुचका नहीं देखा, ज़्यादातर ड्रिंक दे देते हैं, लेकिन मैं फर्स्ट टाइम ये देखा कि पुचका दे दिया। वेस्ट बंगाल का रेस्टोरेंट है, शायद इस वजह से होगा क्योंकि आपको तो पता ही है वेस्ट बंगाल पर पुचका कितना ज़्यादा फेमस है। एंड देखिए मेरी हस्बैंड भी ट्राई किया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। एंड अब मैं ट्राई करने वाली हूँ एंड मैं अब रिव्यू देने वाली हूँ। पहले तो मेरे हस्बैंड ने रिव्यू दिया कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है, तो चलो फिर अब मैं खा लेती हूँ एंड खा के आप लोगों को बोलती हूँ। एंड गाइस सच में बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। एंड गाइस इतने में हम लोगों का जो मेन मेनू है वो आ गई। हम लोगों ने ऑर्डर किया था चिकन बिरयानी एंड साथ ही सलाद वगैरह। तो चलो फिर खा लेती हूँ एंड खा के फिर आपको रिव्यू दे देती हूँ कि कैसा मतलब है खाना। एंड गाइस खाना हमने खा लिया है एंड मैं ऑनेस्टली बोलूँ तो खाना अच्छा था, बहुत ज़्यादा अच्छा ऐसा कुछ नहीं था लेकिन अच्छा था। सो गाइस यहाँ का जो स्टाफ है ना वो बहुत ही ज़्यादा you know अच्छा है एंड साथ ही यहाँ का जितने भी चीज़ें वगैरह है बहुत ही ज़्यादा हाइजीनिक है। तो आप लोग अगर कभी भी लालबाग आते हो hazardubari दिखने के लिए तो आप एक बार ज़रूर इस होटल hazardubari पर विजिट करें।
गाइस।
मैं जिस होटल पर रह रही हूँ, जैसे कि आपको मैंने बताई कि वहाँ की बेलकनी से टेरिस से hazardubari का पूरा व्यू आती है। तो नेक्स्ट डे मैंने थोड़ी सी you know shoot की, आप लोग देख सकते हो होटल सृजन की जो टेरिस है वहाँ से एकदम पूरा hazardubari का व्यू आते हैं। तो अगर आप कभी भी लालबाग आते हो तो इस होटल पर रह सकते।